Dear student, we have to discuss about the developing school grounds and use of local spaces for sustainable development. इस वक्त हम दो बातें करना चाह रहे हैं। एक तो हम इम्पोर्टेंस ऑफ हमारा फोकस है स्कूल ग्राउंड्स के ऊपर, और दूसरे नंबर पे कि अगर हमारे पास स्कूल के अंदर स्कूल ग्राउंड अवेलेबल नहीं है तो जो हमारी लोकल स्पेस है उसके साथ हम कैसे इंटरेक्ट कर सकते हैं और उसको स्कूल के लिए कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं। सबसे पहली बात तो स्कूल ग्राउंड। अभी हमने बात की थी स्पोर्ट्स की, फिज़िकल एजुकेशन की, और हमने बात की थी कि स्कूल का जो एनवायरनमेंट है वो चार दीवारी से बाहर तक अब आ गया है। अब टीचिंग लर्निंग प्रोसेस जो है वो सिर्फ क्लासरूम मैनेजमेंट तक नहीं रही, बल्कि उसकी इफ़ेक्टिवनेस को बढ़ाने के लिए हम स्कूल से, क्लासरूम से पहले नंबर पे स्कूल के ग्राउंड तक आते हैं और उसके बाद एक्स्ट्रा करिकुलम की बात होती है तो हम वहाँ पर स्कूल से बाहर भी जाते हैं। अगर आप इस हवाले से देखें तो कोई भी स्कूल जो है उसके अंदर जो स्कूल का ग्राउंड है वो टीचर्स के लिए और स्टूडेंट्स के लिए एक सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है। किन हवाले से? मुख्तलिफ हवालों से। मसलन अगर हमने बच्चों को कोई रोल प्ले कराने हैं, कोई एक्टिविटीज़ करवानी है तो हमें स्कूल ग्राउंड की ज़रूरत है। अगर हमने गेम्स करवानी है तो हमें स्कूल ग्राउंड की ज़रूरत है। अगर हमने गेम्स के ज़रिए लर्निंग करवानी है तो उसके लिए हमें ग्राउंड की ज़रूरत है। देखें, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। हमने बच्चों को फुटबॉल खेलने के लिए देना है या हॉकी खेलने के लिए देना है या क्रिकेट खेलने के लिए देना है, उसके लिए ग्राउंड चाहिए। या हम गेम्स के ज़रिए बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, जैसे आपने देखा हम इससे पहले गुफ्तगू कर चुके हैं, इसके ऊपर हमारी कंप्रिहेंसिव गुफ्तगू हुई है कि किस तरीके से बच्चों को इन्वॉल्व करके, हम उनको एंगेज करके हम किस तरीके से उनके टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को इफ़ेक्टिव कर सकते हैं। तो उसके लिए हमारे पास ज़रूरी है कि हमारे पास स्कूल के अंदर एक ग्राउंड होना चाहिए। उस ग्राउंड के अंदर जो है हम बच्चों को मुख्तलिफ टास्क भी दे सकते हैं ताकि उनकी लीडरशिप एक्टिविटीज़ को सामने लाया जा सके। हम उसके अंदर गेम्स के ज़रिए उनकी टीचिंग को प्रमोट भी कर सकते हैं और बहुत सी लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं, इन्वायरमेंटल लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं, वो भी हम उससे हासिल कर सकते हैं। और फिज़िकल एक्टिविटीज़ हैं जो हम ग्राउंड के ज़रिए जो है ना करवा सकते हैं और बच्चों की पार्टिसिपेशन से उसके अंदर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को इफ़ेक्टिव कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर तो हमारे पास स्कूल के अंदर ग्राउंड मौजूद है तो वहाँ पे हम वो एक्टिविटीज़ करवा सकते हैं। अगर मौजूद नहीं है तो हम लोकल एरिया के अंदर अगर किसी जगह कोई स्पेस अवेलेबल है, कोई बच्चों का ग्राउंड अवेलेबल है, तो हम उसके साथ कोई लेजान डेवलप करके, कोई एमओयू साइन करके हम उनके साथ अटैच होके बच्चों को वहाँ पर भी एक्टिविटीज़ करवा सकते हैं।